गेंद्र सरकार ना निड़े साथी कॉंग्रिस ना यूआ नेताव पंचे मिलिन देवरा आध्यतिसी दिपेंदर उन्डा समर्थन मा आव्या छे राहूल गांधी एक ट्विट करियु छे आ मुद्देर राहूल गांधी शू ट्विट करियु छे तेरी उपर नजर करिये काश्मिर ने आज़ाद करवाना विरोध मार राहूल गांधी जुवा मड़या सरकारे बंधारन नू लंगन करियु छे तिव राहूल गांधी जनार नुछे कलम 303 मुद्दे 24 लाक बाद राहूल गांधी जागया छे काश्मीर ने आज़ाद करवाना विरोध मार राहूल गांदी थुट करियो उछे सरकारे बंधारंण नू लंगन करियो छे तिउ राहूल गांदी गया चे गलाम 307 मुद्दे 24 कर लाक बाद राहूल गांदी जा गया काश्मिर ने आज़ाद करवाना धिरोध माचे राहूल गांदी, काश्मिर ने आज़ाद नथी जोवा मांगता राहूल गांदी, राहूल गांदी ये आध ट्वीट करियु छे, कलम त्रोंसो सित्तेर हटाव्याना 24 लाख बाद राहूल गांदी ये आध ट्वीट करियु छ तोकेंद्र सरकार्ना नीडे साथे कॉंग्रेस ना युवा नेताओ पंचे मिलिन देवरा आधिती से ही दिपेंदर हुडा तेन समर्थन मा साम्याव्या छे कलम 303 दूर करवा मुद्धे युवा नेताओ ये समर्थन करुछे गुजरात कॉंग्रेस ना युवा नेताओ ये वा छे के जमने कलम 303 हटावा नी वात मा भाजब सरकार्ना समर्थन करुछे जिमा मिलिन देवरा अधिती से दिपेंदर हुडा समर्थन मा सामयाव्या छे आव साथे जि कलम 303 दूर करवा मुद्धे युवा नेताओ ये समर्थन दरसावियु छे दिगज नेता जनार्दंद विवेदिये पन समर्थन आपियु छे कॉंग्रेस नेता जनार्दंद विवेदिये पन आव आतने समर्थन करियु छे विशे बदो जानकारी मेडवी अमारा संबात दाता ब्रिजेश दोशी आपनी साथे जुडायाचे जे ब्रिजेश खासकरी ने कया इवा कॉंग्रेस ना नेताओ छे कि जे ओ कलम 300 सितेर हटावानी वातनू समर्थन करिया आछे अने जे लेताओ आगल आव आदे आचे समर्थन करिया आचे तेना कारणे क्याक ने क्याक कॉंग्रेस नी अंदर कोई आंतरीक कला जुआ मणी शकेश जे ते वाद करामा आवे तो आज समग्रम उद्दे कॉंग्रेस मा बे बाग सवस्त देखाई रहा छे जे इतनी खिदीग वाद छे के जे जुचूना नेताओ छे तेमा जे राजय सभामा मुद्धो उठावियो लोक्सभामा मुद्धो उठावियो ते लोको 300 सित्ते नों समर्थान करे जे जारे युवा नेताओ तो उठावियो लोक्सभामा मुद्धो उठावियो संचतिये विश्तार माती आवे जे जे जारा सभ्या छे तेमने पर समर्थान करे जे जे लोक्सभामा मुद्धो उठावियो लोक्सभामा मुद्धो उठावियो संचतिये विश्तार मुद्धो उठावियो लोक्सभामा मुद्धो उठावियो तेयो वातनू समर्थन करी रहा छे केंद्र सरकार्ना नुईने थी तेयो खूस छे अने तेमने ट्वीट करी ने आ मुद्धे जानकारी आपी छे जमु काश्मीर मुद्धे अने के प्रतिक्रियाओ पर सामे आविरी छे आओ जोई है आ देश ना लोक्साही मंदीर मा लोक्सभाने राजिये सभाने अंदर काश्मीर ना मुद्धे जे निरने लेवानों जम थे निर्लेएं, राश्टाहित्माँ निर्लेईंसे, वो वयर्ति गत रितें, हुँ मानौ छू। आपकरो ये ये लूट देशना नागिरीक में थे...‍फरत नाभागरुपया में आ निर्लेईंने अवकाई करूू। तेखे थी 7 Trad vivid का खात्मा काराट सीटाग जम्हू कश्मी लदाग की 370 समस्याँ की समाधान का रास्ता साफ करेगा हम कहते हैं कि काश्मीर जम्हू कश्मीर लदाग हमारा अभी अब इन vị anyways छेहिू नहीं हुआ है लेकिन जो भी हम संसद में कानून बनाते थे वो इसमें लिखा होता दा साफ की जम्मू कश्मीर के इलावा पूरे देश में लागू होगा और उस कानून को कौन पास करता था उस कानून को पास करने में छे जम्मू कश्मीर के सांसद भी हुआ करते थे जिस जो जम्मु कश्मीर के सांसद जिस खानून को पास कर रहे हैं वो अपने राज में ही नहीं लागू कर सकते थे आज जो है वो जिस तरह का चोतरफा पाबंदी थी जिस तरह से जम्मु कश्मीर के महिलाओं के अधिकार सामाजीक अधिकार, शिच्छा के अधिकार और भी समयधानीक अधिकार जो देश भर में थे वहां नहीं थे कुछ लोग जो लोग की अभी तक 370 का सुरच्छा कवच पहन करके और अलगावाद और रातंगवाद को बढ़ावा दे रहे थे, उनमें बेचा नहीं होगी लेकिन आम जो जम्मु कश्मीर का नागरिक है, आम जो जम्मु कश्मीर और लद्दाक के लोग है, वो खुश है उन्हें इस बात का अच्छी तरह हिसास है कि 370 ने उनका कितना नुकसान किया है 370 ने उन्हें परगती की मुगधारा में शामिल करने में कितना बड़ा रोलाट काया है आज जो है, वो सतर सालों की जो ये एक इतिहास की गल्ती थी उसको साथ घंटों में परदानमंती नरेन मोदी जी ने, अमिशा जी ने खत्म किया है एक स्वर्णिम अज्जाय के रूप में आज के दिन का जो 372 ने खत्म किया है